गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में Daily current affair. ठीक है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। ठीक है, जो भी लोग रह गए हैं फ्रेंड्स उन लोगों को भी ऐड करा दी। वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए। ठीक है, हम पढ़ेंगे, आज है दो फरवरी, ठीक है, और हम पढ़ेंगे एक फरवरी की daily current affair. Daily current affair इसमें पहला पॉइंट पढ़ते हैं, भारतीय अर्थव्यवस्था में, ठीक है, भारतीय अर्थव्यवस्था में सरकार के द्वारा ये बताया गया कि भारतीय अर्थव्यवस्था, ठीक है, क्या हुआ भारतीय अर्थव्यवस्था में, क्या हुआ 6.6 परसेंट की क्या आई कमी, कितनी, 6.6 परसेंट की क्या आई कमी। ठीक है, क्यों आई, मतलब क्यों आई, क्योंकि आ, एक तो लॉकडाउन की वजह से और भी प्रॉब्लम्स की वजह से भारतीय अर्थव्यवस्था में 6.6 परसेंट की क्या आई कमी। इसमें 2020 से 21 में सकल आय, सकल आय, सकल घरेलू उत्पादन, सॉरी, सकल घरेलू उत्पादन उत्पादित उत्पादित में 7.3 परसेंट की क्या आई कमी। ठीक है, क्या हुआ, भारत सरकार के द्वारा जो आंकड़े जारी किए गए हैं उसमें द्वारा बताया गया कि भारतीय अर्थव्यवस्था में 6.6 की क्या आई कमी आई, जिसमें 2020 और 21 में सकल घरेलू उत्पादन में 7.3 परसेंट और यह 2020 21 और 2019 और 20, मतलब ये वैसे तो एक साल की होती मगर इसमें सरकार ने दोनों साल को बताया क्योंकि लॉकडाउन की वजह से। ठीक है, और दो हज़ार मतलब एक तरीके से 2019 से 2021 तक की जीडीपी, ठीक है, जीडीपी, ठीक है, क्या हुआ 2019 से 2021 तक की जीडीपी कितना रही, तेरह मतलब एक हज़ार, एक हज़ार नहीं सॉरी, एक सौ पैंतीस दशमलव सिक्स एट लाख करोड़ रुपए की जीडीपी रही। ठीक है, और यह दो हज़ार उन्नीस सॉरी यह दो हज़ार ग्यारह और बारह की four point five six lakh crore, जीडीपी थी। मतलब कहने का मतलब है कि देश में 2011-12 में इससे ज़्यादा जीडीपी थी, जो इस टाइम क्या हुई, बहुत कम हो गई, मतलब गिर गई है, जीडीपी माइनस में चल रही है। इसको बढ़ना चाहिए और सरकार के द्वारा जो आंकड़े जारी किए गए उसके अनुसार हमारी जीडीपी 2012 से, मतलब 2012 में इससे ज़्यादा थी, मतलब अधिक थी, और अब जी जी अर्थव्यवस्था के कारण ये गिर गिर रही है और 6.6% ये गिर चुकी है, ठीक है। सरकार सरकार ने पाँच हज़ार करोड़ रुपए की प्रारंभिक अधिकृत शेयर पूंजी शेयर पूंजी, ठीक है, अधिकृत शेयर पूंजी और डेढ़ सौ करोड़ की डेढ़ सौ करोड़ की subsidy sorry subscribe subscribed subscribed share पूंजी पूंजी के साथ क्या बने, राष्ट्र, इस पॉइंट को भी समझा रहे हैं। इसमें क्या बताया है कि सरकार ने 5000 करोड़ की प्रारंभिक अधिकृत शेयर पूंजी, ठीक है, मतलब सरकार ने 5000 करोड़ के प्रारंभिक मतलब अधिकृत, मतलब जो उसके पास थे उन शेयर पूंजी और 150 करोड़ की सब्सक्राइबेड शेयर पूंजी के साथ राष्ट्रीय भूमि मुद्रीकरण की नगर की स्थापना की। मतलब इन्होंने बताया कि जो हमारे राष्ट्रीय भूमि मुद्रा मुद्राकरण निगम की स्थापना की, उसमें 5000 करोड़ की प्रारंभिक अधिकृत शेयर पूंजी है और 150 करोड़ की क्या है, सब्सक्राइबेड शेयर पूंजी है, ठीक है, इस चीज़ को बताया। इससे सार्वजनिक, इससे क्या होगा, सार्वजनिक क्षेत्र की संस्था, सार्वजनिक क्षेत्र की संस्थाओं संस्थाओं की भूमि की भूमि और गैर प्रमुख, क्या है, गैर प्रमुख संपत्ति के मुद्रीकरण तेज हो गए, मुद्राकरण तेज होगा। मतलब जो सार्वजनिक क्षेत्र की संस्थाओं की जो भूमि और गैर प्रमुख संपत्ति के मुद्रीकरण का तेज, मुद्राकरण तेज होगा। मतलब इस तरीके से बताया गया कि सरकार को सार्वजनिक क्षेत्र में ये पता चलेगा ये भूमि क्या जी, मतलब मतलब इस, ऐसा तो नहीं है किसी और के मतलब कब्जा हुई भूमि है, इस चीज़ का पता चलेगा। और जो गैर संपत्ति होगी, मतलब किसी और की संपत्ति होगी, गैर मुख्य संपत्ति के मुद्रीकरण का तेज हो गया, मतलब ये संपत्ति अपने नाम कराएंगे, किसी और की संपत्ति पे कब्जा नहीं करेंगे, सरकारी संपत्ति पे कब्जा नहीं करेंगे, इस चीज़ को बताया गया, ठीक है, इस मुद्राकरण से, ठीक है। सरकार के इस फैसले से मतलब लोगों को बहुत फायदा मिलेगा, इस सरकार ने इस चीज़ का बताया है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, दिल्ली के बेंगलुरु में, फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शेयर कर, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो भी आपके दोस्त या फ्रेंड्स रह गए हों उनको भी लाइक और सब्सक्राइब के लिए आप बोलिए, ठीक है। दिल्ली के बेंगलुरु से, किससे, दिल्ली ने बेंगलुरु से, ठीक है, क्या हुआ, दिल्ली ने बेंगलुरु को क्या किया, भारत की स्टार्टअप, भारत की स्टार्टअप राजधानी, ठीक है, क्या हुआ, स्टार्टअप राजधानी के रूप में बदल दिया, ठीक है। इनके द्वारा ये बताया गया है कि जो दिल्ली ने बेंगलुरु को क्या किया, एक स्टार्टअप राजधानी के रूप में बदल दिया, ठीक है। मतलब दिल्ली से ज़्यादा बेंगलुरु में लोग अपनी मतलब एक तरीके से संपत्ति और मतलब हर चीज़ से बेंगलुरु को संपन्न कर दिया दिल्ली ने, ठीक है। इसमें इसके कारण क्या हुआ, इसके कारण, इसके कारण भारत, इसके कारण भारत ने यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न की संख्या यूनिकॉर्न की संख्या में यूके को पीछे छोड़ दिया, यूके को पीछे छोड़ दिया, छोड़ दिया, ठीक है। क्या हुआ, भारत दिल्ली ने बेंगलुरु को इतने सपोर्ट किया कि ये भारत की स्टार्टअप राजधानी के रूप में बदल दिया। मतलब कुछ भी अगर जैसे दिल्ली में कोई चीज़ से दिक्कत आई तो बेंगलुरु से हम भारत की स्टार्टअप कर सकते हैं किसी प्रकार का, ठीक है। मतलब एक तरीके से उद्योग में भी हर चीज़ें बेंगलुरु को क्या कर दिया, एक तरीके से सुसज्जित कर दिया। किसने, दिल्ली ने, मतलब दिल्ली सरकार के द्वारा या दिल्ली के हुए मतलब हर चीज़ से बेंगलुरु अब सुसज्जित तरीके से हो गया कि इसको किसी भी तौर पे हम इसको राजधानी भी घोषित कर दें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि उसमें हर चीज़ मौजूद है जो दिल्ली में मौजूद है। इस कारण से भारत की यूनिको-, यूनिकॉर्न की संख्या में यूके को किसने पीछे छोड़ दिया, किसके, बेंगलुरु की मदद से हमने यूनिकॉर्न की संख्या में यूके को पीछे छोड़ दिया। इसमें 44 कंपनियों 2021 में यूनिकॉर्न, ठीक है, क्या हुआ, एक यूनिकॉर्न बन गई हैं, ठीक है, क्या हुआ, बन गई हैं। मतलब अपने भारत में कितनी 44 कंपनियां 2021 में यूनिकॉर्न, यूनिकॉर्न में बन गई हैं, ठीक है, एक तरीके से अपने ऊपर आत्मनिर्भर तरीके से बन गई हैं, ठीक है। और भारत में यूनिकॉर्न की तीसरी, क्या हुआ, भारत में यूनिकॉर्न की क्या है, तीसरी सबसे बड़ी संख्या है, तीसरी सबसे बड़ी संख्या है। मतलब पूरे विश्व में इस चीज़ को बताया गया कि भारत यूनिकॉर्न की संख्या में तीसरे स्थान पर, पायदान पर पहुंच गया है, ठीक है। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक और शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। भारतीय, नेक्स्ट पॉइंट, भारतीय तटरक्षक, भारतीय तटरक्षक बल दुनिया का फोर्थ प्लेस, ठीक है। क्या हुआ, भारत ने तट, तटरक्षी के बल में दुनिया का चौथा स्थान प्राप्त कर लिया है, ठीक है। किसने, भारत ने। मतलब इस तरीके से भारत अपनी तटरक्षा को इतनी तरह से सुसज्जित रूप से कर रहा है कि भारत दुनिया में चौथे स्थान पर बन गया है, मतलब शक्तिशाली, मतलब तटरक्षा को एक तरीके से करने में मतलब सक्षम है कि ये दुनिया में मतलब इसके ऊपर अगर कोई हमला करेगा तो चौथे स्थान पायदान पर है, मतलब सोचेगा कोई, ठीक है, हमला करने से पहले। ये उन्नीस सौ अंठानवे में सिर्फ सात प्लेटफॉर्मों, उन्नीस सौ अठहत्तर में सिर्फ सात प्लेटफॉर्मों के साथ किया गया शुरू, ठीक है।
मतलब ये बताया गया कि उन्नीस सौ अंठानवे में जब ये तटरक्षिया मतलब एक तरीके से अपने अस्तित्व में आई तो इसके पास सिर्फ सात सतीय सतह सतह प्लेटफॉर्म थे कि मतलब ये देख सकती है कि हमारे यहाँ कोई हमला कर रहा है तो मतलब समुद्र में जाकर नहीं देख सकते, इतनी इतनी काबिलियत उस टाइम नहीं थी हमारे देश में, ठीक है। मगर उन्नीस सौ अठहत्तर के बाद सात से बाद इन्होंने दुनिया का चौथा पायदान दो हज़ार इक्कीस में क्या, दो हज़ार इक्कीस या दो हज़ार बाईस में क्या कर लिया, स्थापित कर लिया। दो हज़ार बाईस में इन्होंने अपना कितना चौथा पायदान स्थापित कर लिया दुनिया में, ठीक है। दुनिया में कौन सा चौथा पायदान स्थान कर लिया। संगठन के पास मतलब इनके पास, इनके पास क्या क्या है, इनके पास एक सौ छप्पन जहाज़ों, ठीक है, एक सौ छप्पन जहाज़ों में छप्पन जहाज़ों बयालीस विमानों, सॉरी बयासी बासठ विमानों तक बढ़ा बढ़ा दिए, मतलब इतनी संख्या कर ली इन्होंने, भारत ने इतनी संख्या कर ली, ठीक है। इनका एक वाक्य कहा जाता है, ठीक है, किनका, भारतीय तट तटरक्षक बल दुनिया का मतलब ये हो गया, ठीक है, भारतीय तटरक्षक बल, इसको अपन शॉर्ट फॉर्म में आई सी जी कहते हैं, ठीक है। इसका इनका क्या है, एक आदर्श वाक्य है, क्या इनका एक आदर्श वाक्य, आदर्श वाक्य, ठीक है। इनके दो आदर्श वाक्य, एक है वयम, वयम रक्षम रक्षमः, ठीक है, या वी प्रोटेक्ट, इसी को बोलेंगे वी प्रोटेक्ट, ठीक है। इनका क्या है, एक आदर्श वाक्य है, वयम रक्षमः या वी प्रोटेक्ट, इनका क्या है, ये इंग्लिश का ही फॉर्म है, मतलब एक इसका ही अनुवाद है, ठीक है। क्या वयम, वयम रक्षम या वी प्रोटेक्ट, ठीक है, इस चीज का ऊपर लिखा गया है, ठीक है, ठीक है। इसका उद्घाटन आईसीजी का उद्घाटन क्या किसने किया था, मतलब आईसीजी का भारतीय तटरक्षक, भारतीय तटरक्षक बल का उद्घाटन किसने किया था, इनका उन्नीस सौ अगस्त, उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ अठहत्तर में को, उन्नीस अगस्त उन्नीस सौ अठहत्तर को किसके द्वारा किया गया था, अठहत्तर को तत्कालीन प्रधानमंत्री, तत्कालीन पीएम, तत्कालीन पीएम कौन थे, मौर्य, ठीक है, इनका नाम यहाँ रख देते हैं, तत्कालीन पीएम थे मोरा मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई ने क्या किया था, इनका एक तरीके से उद्घाटन टाइप सा किया था इस इन चीज़ का, मतलब इनको बनाया था, इनको एक तरीके से भारतीय तटरक्षी सीमा के लिए इस चीज़ को मतलब इन्होंने प्रोत्साहन किया था, ठीक है। इनके कौन से तत्कालीन पीएम थे, मोरारजी देसाई, ठीक है। इनके द्वारा इनके द्वारा इस चीज़ को प्रोत्साहन किया था कि भारत के पास भी अपनी सीमा को बढ़ाने के लिए या अपनी सीमा को रक्षित करने के लिए कुछ ऐसी वो सेना होनी चाहिए जिसको पूरी दुनिया याद रखे, ठीक है। इस चीज़ लिए इन्होंने ये किया था। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। आपको जो भी प्रॉब्लम आ रही हो आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। जो भी आपकी दिक्कत आ रही हो है ना, उसमें चीज़ों को आप बता सकते हैं। वर्ष 2022 में क्या हुआ, वर्ष वर्ष 2022, ठीक है, 22 में पांचवा क्या है, पांचवा विश्व एस्परगिलोस, ठीक है, क्या हुआ, विश्व ने, ठीक है, विश्व विश्व एस्परगिलोसिस दिवस मनाया गया, जो कि 2022 में पांचवा दिवस के रूप में मनाया गया, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है, इसका उद्देश्य इसका उद्देश्य जब कोई भी मतलब बनाया जाता है दिवस तो अब उसका क्या होता है, एक उद्देश्य होता है कि ये किस चीज़ के ऊपर मनाया जा रहा है, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, इसका उद्देश्य है फंगल इन्फेक्शन, फंगल संक्रमण, ठीक है, एस्परगिलोसिस, फंगल एस्परगिलोसिस के बारे में बारे में जागरूकता देना, जागरूकता बढ़ाना, ठीक है, जागरूकता बढ़ाना, ठीक है, ठीक है, जिसकी पहचान अक्सर नहीं हो पाती, मतलब जिस जिस बंदे को होता है उसकी पहचान अक्सर नहीं हो पाती, इस चीज़ को ऊपर जागरूकता देना। कौन सा, पांचवा विश्व एस्परगिलोसिस दिवस के रूप में मनाया गया, ठीक है। इसका उद्देश्य है फंगल संक्रमण संक्रमण एस्परगिलोसिस के बारे में जागरूकता बढ़ाना, ठीक है। इसको फर्स्ट टाइम 2018 में मनाया गया था, फर्स्ट टाइम, ठीक है, पहली बार दो हज़ार अठारह में मनाया गया, ठीक है।
ठीक है, इसके लक्षण क्या है, जब इस, ये कोई बीमारी है तो इसके कोई लक्षण होंगे, ठीक है, इस चीज़ को भी बताया गया है, ठीक है। इसके लक्षण है अस्थमा, ठीक है, मतलब खांसी उठना, और श्वसन संक्रमण, श्वसन संक्रमण के समान, ठीक है, मतलब एक तरीके से इन दोनों की ये पहचान है कि मतलब एक इस तरीके से किसी को भी होगा तो ये बताया जाएगा, ठीक है। केंद्र सरकार द्वारा, केंद्र एक राष्ट्रीय, एक राष्ट्रीय टेली मानसिक स्वास्थ्य, टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम, ठीक है, टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू करेगा। कौन करेगा? केंद्र द्वारा एक टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू करेगा। कौन करेगा? केंद्र सरकार, ठीक है। केंद्र सरकार ने इस चीज़ को बताया गया है कि हम एक टेली स्वास्थ्य कार्यक्रम क्या करेंगे, क्या करेंगे, केंद्र सरकार ने टे, टेली राष्ट्रीय टेली मानसिक स्वास्थ्य कार्यक्रम क्या करेंगे, हम लगाएंगे, ठीक है। इसके द्वारा हम क्या करेंगे, इसके द्वारा हम रिकॉर्ड क्या बनाएंगे, दो सौ पच्चीस हजार किलोमीटर लंबे राष्ट्रीय, ठीक है, लंबे राष्ट्रीय राज राजमार्ग बनाएंगे, राज बनाया, ठीक है। मतलब सरकार द्वारा ये बताया गया कि हमारा रिकॉर्ड होगा कि हम पच्चीस हज़ार किलोमीटर लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग बनाएंगे, ठीक है, ठीक है, जिसमें रक्षा के लिए, जिसमें रक्षा के लिए, जिसमें रक्षा के लिए पूंजीगत खरीद, ठीक है, पूंजीगत खरीद बजट का लगभग कितना रहेगा, सिक्सटी एट परसेंट रहेगा। मतलब एक तरीके से बताया गया कि हम जो पैसा अपने रक्षा बजट पे खर्च करते हैं उसका सिक्सटी एट परसेंट रहेगा जो इस पर खर्च किया जाएगा, ठीक है। इससे भारत को बढ़ावा देना, कौन से, आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देना, आत्मनिर्भर भारत को बढ़ावा देना, ठीक है, इस चीज़ को बताया गया है। आत्मनिर्भर भारत को क्या देना, बढ़ावा देना, ठीक है, देना, ठीक है, देने के लिए घरेलू उद्योग, ठीक है। क्या होगा, इस चीज़ को बताया गया कि हम आत्मनिर्भर भारत के लिए एक बढ़ावा देंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है, आत्मनिर्भर भारत को क्या देंगे, एक तरीके से बढ़ावा देंगे हर प्रकार से, ठीक है, जिससे घरेलू व्यापार और उद्योग को में क्या बढ़ा बढ़े और इससे भारत को मतलब भारत के उद्योगों को बढ़ने में मदद मिले। और एक तरीके से जो मतलब ट्रांसपोर्ट वाला होता है ना सिस्टम, किसी भी व्यापार को बाहर से किसी भी सामान को मंगाना, तो उस चीज़ में भारत को किसी प्रकार की दिक्कत ना हो, मतलब रोड मार्ग से भी आ सके, ठीक है, इस चीज़ को भी बताया गया है। ऐसा नहीं हो कि मतलब एरोप्लेन या ऐसी चीज़ से मांगो उसमें खर्चा ज़्यादा लगता है, ठीक है, टाइम भले ही कम लगता है मगर अब टाइम इससे भी कम लगेगा, ठीक है। इतने अच्छे राष्ट्रीय राजमार्ग बनाए जाएंगे, ठीक है, जिससे द्वारा किसी प्रकार के वाहन को हम यहाँ से वहाँ ले जा सकते हैं और किसी प्रकार के सामान को भी यहाँ से वहाँ ले जाया जा सकता है बिना किसी उलझन से, बस टोल टैक्स ही देना होगा, ठीक है, इस चीज़ को बताया गया सरकार द्वारा। और ये राष्ट्रीय बजट का कितना खर्च करेंगे, 68% खर्च करेंगे, जो कि भारत से भारत में बहुत ज़्यादा है। सरकार वित्तीय वर्ष में, वित्तीय वर्ष 2022 में है, इन्होंने क्या किया 2022 से 23 में, ठीक है, ये क्या किया भारत सरकार ने, क्या किया 2020, 2022 से 2023 में ई पासपोर्ट जारी करेगा। क्या करेगा, ई पासपोर्ट जारी, ई पासपोर्ट जारी करेगा, जारी करेगा, ठीक है। क्या करेगा, भारत सरकार द्वारा ई पासपोर्ट जारी किए जाएंगे। ये बताया गया है कि भारत द्वारा ई पासपोर्ट को जारी किया जाएगा, ठीक है, ई पासपोर्ट को जारी किया जाएगा। इससे इलेक्ट्रॉनिक्स वाहन को बढ़ावा देने के लिए मदद मिलेगी। और इसमें क्या क्या आएगा, इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स सॉरी इलेक्ट्रिक वाहनों को, ठीक है, इलेक्ट्रिक वाहनों को के इस्तेमाल को बढ़ावा, इसमें ही इस्तेमाल को बढ़ावा, ठीक है। और इसका उत्पादन कितना होगा, इसका उत्पादक होगा 6.4% आंकड़ा। इसका बजट कितना होगा, इसका बजट होगा 39.45 करोड़ रुपए आंका। थैंक्स फ्रेंड, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।